लगतार खबरों से अपडेट रहने के लिए The News Planet समचार ग्रह को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट खबरों के लिए बैल आइकन को प्रेस करें खबर बिजनौर से हैं जहां मचले का शिकार करने गए एक यूवक की दोस्तों ने ही साजिश के तहत हत्या कर दी हत्या करने के बाद उसको शव को गाउ की ही पास बन नाले में फेक दिया और फरार हो गए सुचना पर पहुची पुलिस ने घटना स्थलका निरिक्षन किया और मृतक की शव को पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया बिजनौर स्पी डॉक्टर धरमवीर सिंग मौके पर पहुचे और घटना स्थलका निरिक्षन किया दरसल चांदपुर थाना छेतर की जमालो दीन पूतर निवासी सोनौ अपने दोस्तों संग मचली का शिकार करने गया था तब ही उसके दोस्त ओम प्रकाश्टी एक राय होकर पुराने रंजिश के चलते सोनौ की हत्या कर दी चाकोत इसे गोत कर सोनौ की हत्या की गई है बिजनोर S.P. डॉक्टर धरमीर सिंग ने बताया कि मृतक अपने दोस्तों के साथ मचली मारने गया था पुरानी रजिश के चलते युवा की हत्या की गई है S.P. ने बताया कि आरोपियों की हिदासत में ले लिया गया है और मामले की पोस्ताच की जा रही है बिजनोर की चांदपुर से तारिक शेक की रिपोर्ट कि कि क्या गटना हुई जो यह मडर हुआ है यह मच्छी मान ने गया था पिच्छा से मच्छी करदन का कि कंशी का साथी शुक्त विजनपर नियुगा है वाहाँ हुआ है और मिल का व्याएं फिर केंसे पता चला करा तो यह बता है देखने गए देखने लग्यां फट कहता देखने तो अनिए पदानाम ने दुन आम रही है फिर कैसे बता लिक्त ने परता हम आएगा देखने पुलिस ने पकड़वाया उसने बताई जागे न हमने मारा पानी में गेर दिया मार कर अब पुलिस काल कर ले गई उसे भई या ऐसा मारा सर्जु आज ये मडर होगा है क्या मामला पुला है ठाना चादपूर के जमालु दिनपूर में एक सोनू नाम कर देखती जो 32 वर्स का है उसकी चाकू से मार करके हत्या की गई मृतक का पिता रहतास ने आरोप लगाया है कि गाउं का ही ओम प्रकास जिससे रंजिस चली आ रही थी अपने दो साथियों के साथ में कल साम को ले गया गया था और ओम प्रकास को विरासत में लेकर के पूस्ताश की जा रही है जिसने अपने जुर्म को कबूल किया है और उसके जो दो साथी हैं, उनसे भी पूस्ताश की जा रही है, अभी ये फायार प्राप्त नहीं है, लेकिन जिस पर आरोप है, उसको जिरासत लेकर के पूस्ताश की जा रही है, इनकी आपसे रंजिस है, और उनकी डेट बाडी गाउं के पास में ही एक नाला है, मशली मारने आया था, कल साम को चापू से वार करके,